हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों 25 जून सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने Haryana CET group C, group D, TGT सभी भर्तियों से 5 नंबर को इलीगल करार देते हुए 5 नंबर को खत्म कर दिया और जो हाई कोर्ट का ऑर्डर था उसी को ही फॉलो करने के लिए बोल दिया है दोस्तों। और हाई कोर्ट ने ऑर्डर ये दिया था कि ग्रुप सी की जितनी भी वैकेंसी हैं, जितना भी, अ, मेंस एग्जाम हुआ है, सभी को रद्द कीजिए और दोबारा से प्री का रिजल्ट निकालिए, संशोधित रिजल्ट 5 नंबर के बिना। और दोस्तों मेंस एग्जाम भी दोबारा होंगे। और इसमें होगा क्या कि बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो पहले मेंस में आ रहे थे लेकिन इस बार नहीं आएंगे क्योंकि 5 नंबर उनके नहीं हैं। ठीक है, 20,000 से ज्यादा यहां पे वैकेंसियां हैं दोस्तों। पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे रियल ऑथेंटिक न्यूज, सबसे सटीक जानकारी और सबसे पहले आपको देने का हम प्रयास करते हैं। आप हमारे Telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, जहां पे लेटेस्ट अपडेट, न्यूज, न्यूज़पेपर कटिंग वगैरह जो भी अपडेट आती है हम डालते रहते हैं, तो उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। आइए दोस्तों सीधा चलते हैं अपडेट पे। तो यहां पे आप देखिए दोस्तों, सीईटी ग्रुप सी का संशोधित परिणाम जारी कर दिया है। 20,000 नियुक्तियों का रास्ता साफ, दोबारा विज्ञापित होंगे पद, यानी इन भर्तियों का नोटिफिकेशन दोबारा आएगा और जो सीईटी पास क्वालिफाई बच्चे हैं ग्रुप सी और, अ, ग्रुप सी वाले, उनको दोबारा से मेंस का फॉर्म अप्लाई करना होगा। उसके बाद मेंस का एग्जाम दोबारा होगा। 4 गुना की पॉलिसी के अकॉर्डिंग ही बच्चों को बुलाया जाएगा, चाहे वो ग्रुप 56 हो चाहे 57 हो। जो 20 ग्रुप जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है उसमें भी 4 गुना बच्चों को ही बुलाया जाएगा। तो इसमें इस बार होगा क्या, मैंने कल भी आपको एग्जांपल दिया था, आज एक बार फिर से मैं समझाता हूं कि दो बच्चे हैं भैया ए और बी, इसके मान लीजिए भैया बास यानी 61 नंबर है मान लीजिए, या इसके हम मान लेते हैं भैया 62 नंबर है, ठीक है, या आप इसको और थोड़ा सा अच्छे समझ ले कि इसके भैया मान लीजिए 64 नंबर है और एक बच्चा है बी, इसके 60 नंबर थे, लेकिन जब 5 नंबर मिल रहे थे ना दोस्तों, तो इसको 5 नंबर मिलने के बाद ये तो आ गया भैया 65 पे और ये रह गया 64 पे। अब चाहे वो ग्रुप 56 हो 57 हो, कोई भी ग्रुप हो, 4 गुना की पॉलिसी के अकॉर्डिंग बच्चे बुलाए जाएंगे। तो जब शुरुआत में जब मेंस एग्जाम हो रहे थे तो 4 गुना में भैया ये बच्चा आएगा क्योंकि इसके ज्यादा नंबर है, 65 नंबर बन रहे ओवरऑल। लेकिन अब क्या है कि 5 नंबर सभी के हटा दिए हैं, 5 नंबर के बिना आपका रिजल्ट जारी कर दिया है। कल आप अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब क्या होगा कि ये बच्चा जब 5 नंबर नहीं है, ये तो आ गया भैया 60 पे और ये रह गया 64 पे। अब ये बच्चा मेंस एग्जाम लिखेगा दोस्तों, ठीक है, और ये बच्चा फिर अगले सीईटी की तैयारी करेगा, ठीक है। तो नई कट ऑफ क्या बन सकती है ग्रुप 56 57 जो मेन पोस्ट है उनके लिए हम वीडियो आज शाम तक या कल तक आपको प्रोवाइड कर देंगे। फिलहाल अपडेट यह है कि नोटिफिकेशन पूरा का पूरा दोबारा आएगा, दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे आयोग ने कहा है कि 24 ग्रुपों का जारी हो चुका है रिजल्ट। ठीक है, चा-, 401 तरह के पदों के आवेदन मांगे थे, 24 रिजल्ट जारी हो चुका है और ग्रुप सी के डी के 23,000 कर्मचारी ज्वाइनिंग भी कर चुके हैं। अब ग्रुप सी के करीब 20,000 पद खाली हैं, इनमें से 56, 57, 1, 2 के केस हाई कोर्ट में लंबित हैं, इसलिए आयोग शेष 20,000 पदों का नए सिरे से विज्ञापित करेगा और आवेदन मांगे जाएंगे। फिर पदों के मुकाबले 4 गुना अभ्यर्थियों को परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा, उसके परिणाम के आधार पर फाइनल मेरिट सूची, अ, कर भर्ती की जाएगी। और यहां पे एक और चीज, इसी सप्ताह पुनर्विचार याचिका दायर करेगा आयोग। आयोग हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ इसी सप्ताह पुनर्विचार याचिका दायर करेगा। आयोग का कहना है कि जो कर्मचारी चयनित हो चुके हैं, चाहे वो ग्रुप डी है या जो 20 ग्रुप वाले बच्चे हैं, उन्हें बिना आर्थिक सामाजिक अंकों के मेरिट के आधार पर नौकरी ज्वाइन कराई गई है, इसलिए छूट की मांग की है। इनका कहना है कि जो रिजल्ट था, चाहे वो 20 ग्रुप का हो चाहे ग्रुप डी का हो, उसमें हमने दोनों तरीके से रिजल्ट तैयार किया कि भैया 5 नंबर अगर भविष्य में जाके हटते हैं तो उनको कोई दिक्कत ना आए, ये यहां पे लॉजिक दे रहे हैं। ठीक है, छूट की मांग करेंगे। नए सिरे से जारी होगी ग्रुप डी के शेष पदों का परिणाम। ग्रुप डी के तेरह हजार छह सौ सत्तावन पदों के लिए 9,50,000 अभ्यर्थियों ने सीईटी परीक्षा दी, इसमें से 4,20,000 अभ्यर्थी क्वालिफाई हुए, इनमें से 11,000 से अधिक ने ज्वाइन कर लिया है, जबकि 2657 अभी रिजल्ट बोनस अंक के आधार पर रोक लिया गया था। तो अब आयोग बिना अतिरिक्त अंक दिए इन परिणाम जारी करेगा दोस्तों। ठीक है, तो यहां पे आप देख सकते हो सारी चीजें उन्होंने बताई हुई है। तो 20,000 पद आएंगे, यहाँ पे दोबारा से ReAdvertisement होंगे। और ये आप देख सकते हो भैया अपडेट, बड़ी अपडेट। और यहाँ पे टीजीटी के बारे में भी है कि भैया टीजीटी का रिजल्ट भी बहुत जल्दी जारी होगा बिना 5 नंबर के। और यहाँ पे हिम्मत सिंह जो चेयरमैन साहब हैं, उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट के आदेश अनुसार परिणाम संशोधित किया है, जल्द पुनर्विचार याचिका दायर की जाएगी और हमारी कोशिश होगी भर्ती को पूरा जल्दी जल्दी पूरा किया जाए। ठीक है, 23,000 नौकरी कर रहे युवाओं को परीक्षा से छूट डालेंगे। यानी यहां पे कहा है कि जो 20 ग्रुप वाले बच्चे हैं और जो, अ, ग्रुप डी को भी खामखा लपेट रहे हैं, ठीक है, जो 20 ग्रुप वाले बच्चे जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है उनके बारे में बोल रहा है कि उनको कम से कम मेंस में दोबारा बुलाने की आवश्यकता ना पड़े, क्योंकि वो भर्ती ज्वाइन कर चुके, मतलब नौकरी अपनी ज्वाइन कर चुके हैं, उनका एग्जाम सारी चीजें हो चुकी हैं और उनका जो रिजल्ट था फाइनल रिजल्ट, आयोग का ऐसा कहना है कि 5 नंबर और 5 नंबर के बिना दोनों प्रकार से तैयार किया गया था, तो उनकी ज्वाइनिंग पे किसी प्रकार की दिक्कत नहीं आनी चाहिए। यानी आयोग कहीं ना कहीं 20 ग्रुप वाले जो बच्चे हैं जिनकी ज्वाइनिंग हो चुकी है, जो नौकरी कर रहे हैं काफी दिनों से, पिछले 6 महीने से लगभग, तो उनकी नौकरी पे कोई अड़चन ना आए, कोई तलवार ना लटके, इसलिए आयोग पूरा प्रयास कर रहा है। लेकिन दोस्तों सच ये है, हाई कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया है कि 5 नंबर पूरी तरह से गलत है, उसमें मेंस में भी जो बच्चे बुलाए हैं उसमें भी बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो मेंस में एलिजिबल थे लेकिन पांच नंबर ना होने की वजह से वो मेंस एग्जाम में नहीं बैठ पाए। तो अब सबको बराबर कर दिया है, सबके पांच नंबर हट गए हैं। तो अब नए सिरे से चार गुना बच्चे आप बुलाइए और एग्जाम लीजिए। जो बच्चा पास कर जाता है उसको नौकरी दीजिए और जो एग्जाम पास नहीं कर पाएगा उसको भैया घर जाना पड़ेगा। तो जो बेस ग्रुप वाले बच्चे हैं विशेषकर ध्यान रखिए, तैयारी आपको भी करनी होगी। कहीं सरकार के इस चक्कर में मत रहना कि आयोग ये करेगा वो करेगा, कुछ नहीं होगा। फैसला जब आएगा तो हो सकता है कि पॉजिटिव आ जाए, आपको कोई दिक्कत ना आए, लेकिन अगर नेगेटिव आ जाएगा, विपक्ष में फैसला है कि भैया कोर्ट ने कहा कि भैया दोबारा ही देना पड़ेगा इनको एग्जाम, तो फिर दिक्कत आ जाएगी। इसलिए अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिएगा, थोड़े दिन की बात है, अगले तीन महीने में सारी की सारी भर्तियां पूरी हो जाएंगी। तो all the very best. Video अगर आपको अच्छी लगती हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आप कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कौन से ग्रुप की तैयारी कर रहे हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद, जय हिंद।